हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम dafflebag banana सीखेंगे। इसके लिए मैंने एक मीटर कपड़ा लिया है। इस bag को बनाने का तरीका बहुत आसान है। सबसे पहले हम कपड़े के दो पार्ट्स की कटिंग करेंगे। ये देखिए मैंने कटिंग कर ली है। ये 25 इंच है और इसकी ऊंचाई 20 इंच है। 20 बाय 25 का हमें दो पीस कट करना है और साइड में से जो कपड़ा है उसमें से हम पॉकेट कट करेंगे। तो नीचे मैंने एक पुरानी साड़ी ले ली है और बीच में फोम है, ऊपर कपड़े को रखकर इसके ऊपर हम लंबाई में सिलाई करेंगे। अगर आपके पास फोम नहीं है तो आप पुरानी बोरी का भी यूज़ कर सकते हैं, चावल या आटे की बोरी का। तो इस तरह से तीनों को हमें एक साथ सिलाई कर लेना है। तो ये देखिए दोनों पीस को मैंने स्टिच कर लिया है। अब इसको मैं नाप कर दिखा दे रही हूँ आपको। ये ये भाग पच्चीस इंच का है, ट्वेंटी फाइव इंच का, और इसकी ऊंचाई बीस इंच है, ट्वेंटी इंच इसकी ऊंचाई है। तो इसी साइज़ के हमें दो पीस लेने हैं। अब इसमें लगाने के लिए पॉकेट बनाएंगे। पॉकेट मैंने साढ़े आठ इंच लंबाई और साढ़े आठ इंच चौड़ाई के लिए स्क्वायर कपड़ा लिया है। इसमें मैं फोम का यूज़ नहीं कर रही हूँ। लाइनिंग वाला जो कपड़ा मैंने लिया था उसी को लेंगे। लाइनिंग वाले कपड़े को ऊपर रखेंगे और इसके ऊपर और नीचे हमें सिलाई लगा लेनी है, साइड में सिलाई नहीं करेंगे। तो ये देखिए मैंने ऊपर और नीचे सिलाई लगा ली है। अब इसे इस तरह से सीधा करेंगे और यहाँ पर हमें किनारे किनारे टॉप स्टिच लगा लेनी है, जैसे मैंने दूसरे पॉकेट में किया है, इसमें सिलाई लगा ली है। तो ये पॉकेट तैयार हो गए। अब हम bag के लिए स्ट्रैप बनाएंगे। स्ट्रैप की लंबाई लगभग पचास इंच है और इसकी चौड़ाई चार इंच है। तो इतनी लंबी स्ट्रिप को हमें सिल लेना है। ऐसे दो स्ट्रिप हमें लेनी है। आप चाहे तो रेडीमेड बेल्ट भी आती है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से बस हम कपड़े को फोल्ड कर लेना है। और इसकी अगर आपके पास इस तरह के पिन्स हो तो आप ले लीजिए, नहीं तो आपके पास सेफ्टी पिन हो तो उससे भी काम चल जाएगा। और एक छोटा सा कार्डबोर्ड का पीस मैंने कट किया है। इसकी लंबाई और चौड़ाई चार इंच है, क्योंकि चार इंच का ही हम स्क्वायर कट करेंगे। तो जो पीस हमने क्विल्ट किया था तो उसमें जो पच्चीस इंच वाली साइड है उसको बीच से हमने फोल्ड कर लिया है। आप ध्यान रखिएगा पच्चीस इंच वाली साइड को हमें फोल्ड करना है और इसके दोनों कॉर्नर्स को हम कटिंग करेंगे। तो इस तरह से कार्डबोर्ड को रखकर इस पर निशान लगा लेना है। इसे बिल्कुल एक बराबर कटिंग हो जाती है। अब इस चौकोर को हमें काट कर निकाल लेना है। अब दूसरे किनारे पर भी इसी तरीके से हमें कट कर लेना है। तो इसका भी स्क्वायर हम कट कर लेंगे और जो दूसरा पीस है उसका भी इस तरह से हमें कटिंग कर लेना है।
अब देखिए कटिंग हो गई है, इसमें हम पॉकेट लगाएंगे। पॉकेट को इस तरीके से लगाएंगे। पॉकेट मैंने चौड़ाई में स्टिच की है कपड़े को, जिससे इसका जो पैटर्न है वो थोड़ा चेंज हो जाएगा। बीच सेंटर से हमें फोल्ड कर लेना है और पॉकेट को भी फोल्ड कर लेंगे। सेंटर से मिलाते हुए रखेंगे और नीचे जहाँ से हमने कॉर्नर कट किया उसे ऊपर लगभग एक डेढ़ इंच ऊपर रखकर हमें पॉकेट को तीन साइड से स्टिच कर लेना है। तीन साइड से मैंने इसकी सिलाई कर ली। अब जो इसकी बेल्ट हमने बनाई थी उसको लगाएंगे। उससे पहले ऊपर की तरफ हम पाइपिंग लगा लेंगे। कपड़े की स्ट्रिप को पीछे की तरफ से सिलाई करेंगे और ऊपर से इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए इसे किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे तो पाइपिंग लग जाएगी। तो देखिए मैंने इसमें पाइपिंग लगा ली है। अब इसमें जो बेल्ट हमने बनाई थी वो लगाएंगे। तो बेल्ट को हमें पॉकेट के किनारे बिल्कुल सीधा रखना है कि आधा भाग बेल्ट इसके पॉकेट के ऊपर आए और आधा भाग bag के ऊपर आए, और पॉकेट से लगभग डेढ़ इंच ऊपर तक हमें इसे सिलना है। उसके बाद वापस नीचे की तरफ सिलाई लगा लेंगे। दूसरे साइड भी इसी तरीके से करना है, नीचे तक इसे रखना है और यहाँ से सिलाई करते आएंगे। पॉकेट से डेढ़ इंच या दो इंच के ऊपर तक सिलाई करके वापस नीचे तक सिलाई करेंगे। तो ये देखिए मैंने बेल्ट लगा ली है। अब इसमें हमें ज़िप लगाना है। ज़िप मैंने सत्रह इंच की ली है क्योंकि कटिंग के बाद यहाँ पर सत्रह इंच बचा हुआ है। सत्रह या सोलह, लगभग साढ़े सोलह इंच, सत्रह इंच। तो सत्रह इंच की मैंने ज़िप ली है। ज़िप को नीचे रखेंगे और ऊपर कपड़े को रखकर हमें सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए ज़िप लग गई है। अब जो दूसरा भाग है उसे भी लेंगे और उसे भी ज़िप के ऊपर रखेंगे, उसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए ज़िप लग गई। अब इसे हम इस तरह से बंद करेंगे और इसके नीचे वाली साइड में सिलाई लगाएंगे और दोनों साइड इसको सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद जो कॉर्नर हमने कटिंग किया था उसको इस तरह से मिलाते हुए चारों कॉर्नर की सिलाई लगा लेनी है और ये bag बनकर तैयार हो जाएगा। इसे बनाना भी बहुत आसान है और इसका बनाने के बाद क्या measurement है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए मैंने सिलाई कर ली। अब जो खुली हुई सिलाई है उसके ऊपर हम पाइपिंग लगाएंगे। जिस तरह हमने bag में ज़िप वाले भाग में पाइपिंग लगाई थी उसी तरीके से इसमें भी पाइपिंग लगानी है। कपड़े को एक साइड से सिलकर पलटकर दूसरे साइड से भी सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमने जो खुली सिलाई थी उसके ऊपर पाइपिंग लगा ली। अब इस bag को सीधा करके और इसमें सामान रख के मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा bag बनकर तैयार है। इसकी चौड़ाई आठ इंच है और इसकी ऊंचाई देखिए दस इंच है।
और इसकी चौड़ाई पंद्रह इंच है। तो ये देखिए हमारा सुंदर सा bag बनकर तैयार हो गया। इसमें ढेर सारा सामान आ गया है, दोनों साइड पॉकेट भी है। आप चाहे तो जिप वाली पॉकेट भी बना सकते हैं। अब इसमें हमने बहुत सारा, बहुत सारे कपड़े रखे हैं, लेकिन अभी भी इसमें जगह बाकी है। इसमें आप कपड़े स्टोर करके भी रख सकते हैं और अगर आप कहीं जा रहे हैं तो travel bag के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।